आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे Hindi literature, हिंदी साहित्य जो आपका OPTIONAL SUBJECT है HCS में, जिसको लेकर बच्चों की बहुत सारी डिमांड आ रही थी, इसके बारे में बात करेंगे। और हिस्ट्री OPTIONAL का अगर आपको देखना है तो इस पर मैंने वीडियो बना दी थी, आप हमारे YouTube channel पर जाके देख सकते हैं। इसके SYLLABUS के बारे में बात करेंगे, Hindi literature का है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और PREPARATION, ठीक है। जो बच्चे भी इस OPTIONAL को लेने की सोच रहे हैं उससे आपके डाउट सारे के सारे इसमें क्लियर हो जाएंगे। शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को देख लेना। और जो पहले से ही थोड़ा सा तैयारी कर रखी है उनको नोट्स वगैरह कैसे तैयारी करनी है, क्या क्या SYLLABUS है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कहाँ कहाँ से है, ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में कवर करता हुआ चलूँगा इसमें, ठीक है। ये SYLLABUS भाई आपको इंग्लिश में दे रखा है, मतलब कि रोमन लिपि में दिया हुआ है, Hindi literature in Devanagari script लिखा हुआ है और answer must be written in Hindi, और SYLLABUS इन्होंने दे रखा है इंग्लिश में। हैरानी की बात है, H S, HPSC की साइट पे अगर आप जाओगे, इसको मैंने आसान कर दिया है। अगर आप इंग्लिश में खुद से देखना चाहो तो इंग्लिश में भी देख सकते हो, लेकिन मैंने इसको देवनागरी में ट्रांसलेट कर लिया है, ठीक है। ये पूरा का पूरा है, ये मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना भाई। टेलीग्राम पे जितनी PDF है आपको बिल्कुल फ्री मिलती हैं। टेलीग्राम का हमारे वही नाम है जो YouTube channel का नाम है, ठीक है, Quality Guidance by Ranbir Singh। आप सर्च करके भी जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। और अगर आप किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी के साथ साथ में तैयारी कर रहे हो, या सीडीएस की तैयारी कर रहे हो, या अदर स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, कोई भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो आपको एनसीईआरटी डिटेल में पढ़नी है तो हमारा दूसरा चैनल है दिल्ली वाला Ranbir Singh, जिसका मैंने सुबह वीडियो भी डाला था, आप टेलीग्राम पे है वो वीडियो, ठीक है, आप सर्च करके भी जा सकते हो और उसका लिंक मैं टेलीग्राम पे देता ही रहता हूँ अगर आपको एनसीईआरटी पढ़नी है डिटेल में, ठीक है। अभी वहाँ पे एक एक वीडियो डल रहा है, दो दो भी डलने शुरू हो जाएंगे ताकि आप आपकी एनसीईआरटी जल्दी से कवर हो उसके। तो बात करते हैं इसके SYLLABUS के बारे में। पहले तो SYLLABUS के बारे में बात करेंगे। और एक और जो बच्चों का कन्फ्यूजन रहता है, जैसे यहाँ पर है हिंदी भाषा और नागरी लिपि का इतिहास। देखिए ये जो Hindi literature का पेपर है आपका, ठीक है, हिंदी साहित्य है, इसमें हम साहित्य के बारे में पढ़ते हैं, साथ साथ में आपका भाषा का इतिहास भी आ जाता है। लेकिन ये जो है आपका लिटरेचर की तरह पेपर चेक होगा, लैंग्वेज की गलतियाँ आपकी इतनी इसमें काउंट नहीं होगी, ठीक है, ये इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना बच्चों को। तो इसमें पहले आ जाएगा आपका अपभ्रंश, अवहट्ट और आरंभिक हिंदी के व्याकरणीय और व्यवहारिक रूप। मध्यकाल में साहित्य भाषा के रूप में ब्रज आ गई थी, अवधी भाषा का विकास, सिद्धनाथ साहित्य आ गया, खुसरो, संत साहित्य, रहीम और दक्षिणी दक्षिणी हिंदी में खड़ी बोली, ठीक है, का प्रारंभिक रूप, ये आ गया SYLLABUS में। उसके बाद आ गया आपका हिंदी उन्नीसवीं शताब्दी में खड़ी बोली और नागरी लिपि का विकास, हिंदी भाषा नागरी लिपि का मानकीकरण, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी का विकास, भारतीय संघ में राष्ट्रीय भाषा के रूप में हिंदी का विकास, हिंदी भाषा का वैज्ञानिक और तकनीकी विकास। ये थोड़े से करंट से जोड़ करके लिखने होते हैं क्वेश्चन। हिंदी साहित्य की प्रमुख बोलियां और उनका अंतर्संबंध, नागरी लिपि की मुख्य विशेषताएं, इसमें सुधार और हिंदी का मानक के रूप, मानक रूप के लिए प्रयास।
मानक हिंदी का व्याकरणिक संरचना, उसके बाद सेक्शन पार्ट बी आ जाएगा, इसका हिंदी साहित्य का इतिहास आ जाएगा इसमें। हिंदी साहित्य की प्रासंगिकता, महत्व हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा, जैसे इसमें चार काल आ जाएंगे आपके, ठीक है। पहले आदि काल आ गया, ठीक है, सिद्धनाथ रासो साहित्य जो लिखा गया था, प्रमुख कवि थे इसके चंद्रबरदाई, खुसरो, हेमचंद्र, विद्यापति। फिर भक्ति काल आ जाएगा, संत काव्यधारा का, सूखी दो काव्यधारा है इसमें, कृष्ण भक्ति धारा और राम भक्ति धारा, ठीक है। प्रमुख कवि हैं इसके कबीर, जायसी, सूर और तुलसीदास। फिर रीति काल है आपका, रीति रीति काव्य, रीतिबद्ध काव्य, रीति मुक्त काव्य, तीन तरह के इसमें भी। और कवि आ जाएंगे आपके, प्रमुख आ जाए केशव, बिहारी, पद्माकर और घनानंद। आधुनिक काल मॉडर्न आ जाएगा इसमें पुनर्जागरण, गद्य का विकास और भारतेंदु मंडल, ये चार पार्टों में। प्रमुख लेखक आ जाएंगे इसके भारतेंदु हुआ, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र है। आधुनिक हिंदी कविता की प्रमुख प्रवृत्तियां छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, नवगीत, समसामयिक कविता और जनवादी कविता। प्रमुख कवि मैथिली शरण गुप्त, प्रसाद, निराला, महादेवी, दिनकर, अज्ञेय और मुक्ति व नागार्जुन। यहाँ पर आ गया। उसके बाद आपका आ जाएगा कथा साहित्य, जिसमें आपके आ जाएंगे उपन्यास और यथार्थवाद। देखिए, अगर आप हिंदी साहित्य लेने की सोच रहे हैं तो भाई मैं आपको सुझाव दूंगा जो प्रेमचंद की कहानियां हैं जो मंजूषा के रूप में आती हैं वो आप लेकर के पढ़ सकते हैं, ताकि आपका Hindi literature में इंटरेस्ट बन जाए। और अगर आपने गोदान वगैरह पढ़ लिया या ले रखा है तो और भी ज़्यादा इंटरेस्ट आपका बन जाएगा स्टोरी की तरह। हिंदी उपन्यासों का उद्भव एवं विकास, प्रमुख उपन्यासकार हैं प्रेमचंद, जैनेन्द्र, यशपाल, रेणु, भीष्म साहनी। हिंदी लघु कथा उद्भव और विकास, प्रमुख लघु कथाकार हैं प्रेमचंद, प्रसाद, अज्ञेय, मोहन राकेश, मोहन राकेश के नाटक भी आते हैं, कृष्णा सोबती, नाटक और रंगमंच में आ जाएगा हिंदी नाटक और उत्पत्ति का विकास, ठीक है, भारतेंदु प्रसाद, जगदीश चंद्र माथुर, रामकुमार वर्मा, मोहन राकेश। हिंदी रंगमंच जिसमें आलोचना आ गई, हिंदी आलोचना का उद्भव एवं विकास, सैद्धांतिक, व्यवहारिक और प्रगतिवादी, मनोविश्लेषणवादी और नई आलोचना, ठीक है। प्रमुख आलोचक राम रामचंद्र शुक्ल आ गया, हजारी प्रसाद द्विवेदी आ गया, राम रामविलास शर्मा आ गया, नागेंद्र आ गया। हिंदी गद का, गद के रूप में ललित निबंध, रेखाचित्र, संस्मरण और यात्रा वृत्तांत आ गई। उसके बाद पार्ट सेक्शन टू आ गया, जिसमें आपके आगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पर कबीर, कबीर ग्रंथा ग्रंथावली जो संपादक हैं जिसके श्याम सुंदर दास हैं, जिसमें प्रथम सौ साखी आपको पढ़नी है। ये syllabus के अकॉर्डिंग है भाई। सूरदास के भ्रमर गीत सागर है, रामचंद्र शुक्ल है इसके संपादक, प्रथम सौ शब्द है इसमें भी। तुलसीदास का राम रामचरितमानस में सुंदरकांड है और कविता गली का उत्तरकांड है। जायसी का पद्मावत है, सिंहलदीप खंड है और नागमती वियोग खंड है। बिहारी का बिहारी रत्नाकर एंड जगन्नाथ प्रसाद रत्नाकर प्रथम सौ दोहे हैं। मैथिली शरण गुप्त का भारत भारती है, प्रसाद का कामायनी है, चिंता एंड श्रद्धा सर्ग दो ही पढ़ने होते हैं इसके, आपने पढ़ भी रखे होंगे शायद। निराला रामविलास शर्मा का है, ठीक है, राम की शक्ति पूजा और कुकुरमुत्ता, दिनकर का है कुरुक्षेत्र, ये सारे आ जाएंगे इसमें। उसके बाद आपका आ जाएगा अज्ञेय का आंगन के पारद्वार, साध्यवीणा, मुक्तिबोध का ब्रह्मराक्षस, नागार्जुन का बादलों गिरते देखा, अकाल, अकाल के बाद हरिजन गाथा, ठीक है। ये आ गया आपका सेक्शन बी में, इसमें आ गया सेकंड वाला गद वाले पार्ट में आ गया भारतेंदु का भारत मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन आ गया, रामचंद्र शुक्ल का चिंतामणि भाग एक और कविता क्या है श्रद्धा भक्ति सर्ग आ गया, और डॉक्टर सत्येंद्र का निबंध नीले में आ गया, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमचंद, गुलाब राय, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामबिलास शर्मा, अज्ञेय, कबीरनाथ राय, प्रेमचंद का गोदान, प्रेमचंद की सर्वश्रेष्ठ कहानी जो मैं आपको ऊपर बता रहा था, अमृत राय, मंजूषा प्रेमचंद, ये है। यहाँ से आप देख पढ़ सकते हो, सर्वश्रेष्ठ कहानी है, संपादक है अमृत राय इसके, प्रसाद का स्कंद गुप्त है, ठीक है। और यहाँ पर ख़त्म होता है। इस पाल का दिव्या है, फणीश्वर नाथ रेणु का मैलांचल है, ये उपन्यास है, मन्नू भंडारी का महाभोज है, राजेंद्र एक दुनिया समानांतर, इसमें कहानियाँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सभी कहानियाँ उन्होंने दे रखी है। तो ये तो आपका SYLLABUS हो गया पूरा। और क्वेश्चन कैसे आते हैं, ये 2024 में जो आपका एग्जाम हुआ था, नोटिफिकेशन 2023 में आया था, 2024 में आपका आया था। ये आप साइट पे भी जा देख सकते हो, मुझसे कहोगे मैं पूरी की पूरी PDF में डाल दूंगा। तीन घंटे का पेपर होता है, 200 नंबर का है OPTIONAL SUBJECT आपका, ठीक है। कुल आठ क्वेश्चन होंगे इसमें, जैसे कि दो पार्ट होते हैं, चार चार, चार इसमें क्वेश्चन होंगे और चार इसमें क्वेश्चन होंगे आपके। फर्स्ट पहले वाला इसका कंपलसरी होगा और पांच वाला इसका कंपलसरी होगा, ये दोनों में से एक एक हो गया, बाकी के तीन आप कहीं में से कर सकते हो, ठीक है। टोटल आपको पांच क्वेश्चन करने हैं, चालीस नंबर का क्वेश्चन है, तो ये दो सौ नंबर आपका हो गया पेपर, क्लियर हो गया। और फर्स्ट वाला जैसे इसमें बहुत सारी टिप्पणियां क्वेश्चन सब सीमा आपको दे रखी है, कितने शब्दों की आपकी सीमा रहनी चाहिए। जैसे फर्स्ट वाला है आपका, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, डेढ़ सौ शब्दों में आपको ये लिखने हैं, आठ आठ नंबर के हैं, आठ पंजा चालीस, ठीक है। आरंभिक हिंदी और पुरानी हिंदी में अंतर, पुरानी हिंदी को स्पष्ट करना है। मध्यकाल में ब्रजबोली की भाषा कैसे बनी है, मानक हिंदी को विकास को स्पष्ट कीजिए, स्वतंत्रता आंदोलन राष्ट्रभाषा जो हम SYLLABUS में ऊपर पढ़ रहे थे, हिंदी व्याकरण में विशिष्ट को स्पष्ट कीजिए। तो ये तो कंपलसरी आपका करना ही करना है आपको, ठीक है। उसके बाद है सेकंड में है तीन क्वेश्चन आ गए इसके। सेकंड क्वेश्चन है भक्ति काल को क्यों पढ़ना चाहिए, समझाइए ढाई सौ शब्दों में, वही ये शब्द सीमा आपकी बढ़ जाएगी। वीरगाथा काल में विशिष्ट को निरूपित कीजिए तीन सौ शब्दों में। हिंदी नवजागरण बालकृष्ण भट्ट का प्रकाश डालिए तीन सौ शब्दों में, ये चालीस नंबर का होगा। थर्ड क्वेश्चन है प्रेमचंद के उपन्यासों यथार्थ चित्रण, ठीक है, यथार्थ ही दिखा रखा है उसमें, होरी का करेक्टर आपने देख रखा है, अगर किसी ने पढ़ रखा है तो ढाई सौ शब्दों में है। हिंदी कहानी मोहन राकेश का है आधे अधूरे, उसमें तीन सौ शब्दों में आपको लिखना है। हिंदी नवजागरण भारतेंदु के नाटक हैं, योगदान। फोर्थ क्वेश्चन है आगे आपका हिंदी आलोचना के विकास, डॉक्टर केंद्र के आलोचना क्रम और हिंदी में ललित निबंध। पार्ट बी आ गया इसमें, जैसे कि ये क्वेश्चन है ये आपका कंपलसरी है, ठीक है, ये आपका कंपलसरी है, आपको करना ही करना है। भक्त कबीर की भक्ति प्रकाश डालिए, तुलसीदास का लोक मंगल बोध, भ्रमर की निर्गुण और सगुण, ये आपका आ जाएगा, ठीक है। सूरदास जी का नागमती का विरह आ गया और बिहारी के गागर में सागर भरा है, ठीक है, ये आपको करना ही कंपलसरी है। उसके बाद फिर आपके दो तीन क्वेश्चन ये बचते हैं। सिक्स वाला क्वेश्चन है भारत भारती की प्रासंगिकता, कामायनी का महाकाव्य, निराला की राम की शक्ति पूजा। सेवन क्वेश्चन है भारतेंदु की भारत दुर्दशा क्यों पढ़ी जाए, रामचंद्र शुक्ल के निबंध, मोहन राकेश आषाढ़ का एक दिन। और आठवां क्वेश्चन अंतिम क्वेश्चन है आपका यशपाल का दिव्या उपन्यास है, यही सच है कहानी, ठीक है। प्रेमचंद की कहानी आज भी क्यों पढ़ी जाती है, तो ये आपका पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गए, ठीक है। SYLLABUS मैंने आपको दिखाई दिया। और एक और चीज़ है आपको, देखिए अगर आप इंटरेस्ट बनाए तो प्रेमचंद की कहानी आपको पढ़नी चाहिए, ठीक है, उपन्यास लेके पढ़ लेना चाहिए, गोदान वगैरह अगर आप पढ़ते हो तो ठीक है। दूसरी चीज़ है जो हम इसमें देख रहे हैं पूरे के पूरे में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में हमने एक चीज़ देखी है, आपको नए से लेकर के इनको जोड़ना है, ठीक है, नए नए शब्दों के रूप में आपको जोड़ना है। दूसरा, अगर आपका भाषा शैली पे पकड़ है तो आप इसके क्वेश्चनों के जवाब अच्छे से दे सकते हैं। अब आपको PREPARATION कैसे करनी है, PREPARATION भाई देखो हिंदी के लिए आपको नोट से ही आपका काम चल जाएगा। कुछ कहानियाँ वगैरह आप पढ़ सकते हो प्रेमचंद की, ठीक है, आप जयशंकर प्रसाद जी की भी कुछ कहानी पढ़ सकते हो, दुनिया एक समानांतर आप ले सकते हो, उसमें कहानी पढ़ सकते हो, प्रेमचंद का गोदान ले सकते हो, मंजूषा ले सकते हो, ठीक है, ये दो तीन चीज़ें ले सकते हो, नहीं तो बाकी आपका नोट से काम चल जाएगा, ठीक है। आपको पता ही होगा दृष्टि, दृष्टि जो कोचिंग है, दृष्टि कोचिंग है जो दिल्ली में दृष्टि कोचिंग है, उसके नोट से ही आपका काम चल जाएगा। वो जो कोचिंग है उसके जो SYLLABUS है आपका यूपीएससी के अकॉर्डिंग है, यूपीएससी के SYLLABUS में HCS के SYLLABUS में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा सा ही अंतर है। और Hindi literature में आपको एक चीज़ देखनी है, जैसे कि हम दूसरे SYLLABUS में वगैरह में देखते हैं, जैसे कि पी एस आई आर, उसकी वीडियो रह रही है बनानी, मैं उसको बता दूंगा आपको। पी एस आई आर, I R वाला जो उसमें पोर्शन है वो पूरा का पूरा करंट से जुड़ा हुआ है। Hindi literature में ऐसा नहीं है। जो आधुनिक भारत में आधुनिक रूप में हिंदी का विकास, ये सब चीज़ें थोड़ी सी करंट से जोड़ करके आपको लिख, लिखनी पड़ती हैं। बाकी सारी की सारी वही ट्रेडिशनल है, वही चीज़ें आपको लिखनी है, वही आलोचना है, वही निबंध है, वही सारी चीज़ें हैं जो चला रहा है, वो आपका नोट से ही कवर हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा ही अंतर आपको मिलेगा। SYLLABUS मैंने आपको बता दिया है, दृष्टि के कोचिंग है जो विकास दिव्यकीर्ति सर के नोट्स हैं, उससे ही आपका काम चल जाएगा, उसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आपका नोट्स आपको कहाँ लेना, अगर आप कोचिंग से नोट्स मंगा थोड़े से महंगे पड़ेंगे, कोचिंग से भी आप मंगा सकते हो भाई, जिसमें आपको प्रिंटेड भी मिल जाएंगे, प्रिंटेड नोट्स भी मिल जाएंगे और जो क्लास नोट्स हैं वो भी मिल जाएंगे। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आप बाहर से ले लोगे, मुखर्जी नगर में आप जाओगे, फोटोकॉपी की दुकान पर चले जाना, वहाँ पर आपको ये प्रिंटेड नोट्स भी मिल जाएंगे और ये क्लास नोट्स भी मिल जाएंगे दोनों। भले ही आपका प्रिंटेड नोट्स से ही काम चल जाएगा, वैसे तो मैं आपको सच बता रहा हूँ, लेकिन साथ में आपको क्लास नोट्स भी ले लेने चाहिए क्योंकि OPTIONAL SUBJECT है आपका। तो प्रिंटेड नोट्स से ही आपका काम चल जाएगा, ठीक ठाक रूप में मिल जाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन यह है कि बस ये देखना कि साफ़ सुथरे हैं या नहीं, वही नोट्स हैं वही रिपीट होते रहते हैं, कोई ज़्यादा उसमें कोई बदलाव नहीं है। क्लास लेने की आपको कहीं से कोई ज़रूरत नहीं, अगर नोट से ही काम चला दोगे तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है। और कोई डाउट इसमें रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। बाकी देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।